नमस्कार दोस्तों, मैं महेंद्र शुक्ला और आज इतिहास के अंतर्गत प्राचीन भारत में जैन धर्म को पढ़ने आए हैं। दोस्तों, जैन धर्म को अपन लोगों ने कल पिछली क्लास में 24 तीर्थंकर <coughs> पढ़े थे और 24 तीर्थंकर के बारे में थोड़ा सा देखा था और जो तेईसवें तीर्थंकर हैं पार्श्वनाथ के बारे में भी अपन लोगों ने क्या किया, डिस्कस किया था। अब दोस्तों आज अपन लोगों को थोड़ा सा स्वामी जी के बारे में चर्चा करना है, यानी कि महावीर स्वामी। ये कम समय में अधिक से अधिक डिस्कस कर सके, इसका दोस्तों हमने क्या है पहले से ही आपका क्या है ये रॉ मटेरियल अपना क्या है कर लिया है। और ये जो जितने पॉइंट लिखे हैं <coughs> इन पॉइंटों को अंतर्गत दोस्तों क्या करना है अपन लोगों को ये महावीर स्वामी जी के बारे में क्या करेंगे, ये चर्चा करेंगे। सबसे पहले तो आपको बता दें, कल चर्चा भी हो गई थी, ये दोस्तों जो महावीर स्वामी हैं ये जैन धर्म के क्या है को व्यवस्थित रूप देने वाले, यानी कि आपका क्या है ये दोस्तों वास्तविक संस्थापक माने जाते हैं। वास्तविक संस्थापक क्या है आपका ये माने जाते हैं। कल अपनी क्या हो गई थी इसमें चर्चा हो गई थी। चलिए, वास्तविक संस्थापक, जैन धर्म को व्यवस्थित रूप देने वाले, यहाँ आपको बता दें ये जो एक पुस्तक है कल्पसूत्र, कल्पसूत्र, कल्पसूत्र में कल चर्चा हुई थी, इसमें 24 तीर्थंकरों के बारे में क्या है पूरा बताया गया है। इसके अलावा दोस्तों एक पुस्तक और है आपकी ये भगवती सूत्र, भगवती सूत्र, भगवती <coughs> सूत्र में इन स्वामी जी के बारे में क्या है आपका ये बताया गया है, ये महावीर स्वामी जी के बारे में बताया गया है। और ये पुस्तकें जो हैं ये जानते हो आपको जैन संत है भद्रबाहु की क्या है आपका ये, ये और ये जानते हो आप लोग चौथी सदी बीस में चंद्रगुप्त मौर्य के क्या थे दोस्तों, ये आपके गुरु भी थे भद्रबाहु, और जैन धर्म में जो दिगंबर शाखा है उसके क्या थे प्रेरिता भी थे। चलिए, तो ये आपका क्या है ये जो आज पढ़ना है ये कल्पसूत्र, भगवती सूत्र, ये मेन आधार मानकर क्या करना है दोस्तों अपन को ये पढ़ना है। तो ये महावीर स्वामी, यहाँ <coughs> दोस्तों जो जो क्वेश्चन आपके इनके संबंध में आते हैं उन पे अपन क्या करेंगे बाद में परीक्षा के हिसाब से डिस्कस करेंगे। हमारे साथ अंत में बने रहिए, आपको हम प्रॉमिस करते हैं कि आपको क्या है अच्छे से बेहतर तरीके से क्या हो जाएगा ये समझ में आपको क्या है आ जाएगा। शर्त यह है हमारे साथ बने रहिए, हमारे साथ चलते रहिए। चलिए दोस्तों, सबसे पहले इनका बायोडाटा है। ये बायोडाटा में करना है अपन को ये 540 से चार सौ तिरसठ बीसी ये देखना है। यहाँ दोस्तों कहीं कहीं पाँच सौ निन्यानवे से पाँच सौ सत्ताईस ही मिलता है, लेकिन ये एन सी ई आर टी के अनुसार आपका क्या है परीक्षा में क्या है दोस्तों ये मान्य है। ये आपका <coughs> एक परंपरा में आपका पाँच सौ निन्यानवे से पाँच सौ सत्ताईस बीसी भी आपका क्या है रहता है, लेकिन आपको दोस्तों क्या है ये वाला आपको क्या है ये करना है। आता है जन्म कब हुआ था 540 में और उनकी <coughs> मृत्यु कब हुई थी चार सौ तिरासी बीसी में।
चलिए दोस्तों ये हो गया। इसके बाद थोड़ा सा अपन लोग आइए, जन्म आता है उनका कि जन्म उनका क्या है आपका ये कहाँ हुआ था, तो आपको थोड़ा सा बता दें दोस्तों। थोड़ा सा कोशिश करेंगे अपन लोग कि ये जो आपके स्वामी जी हैं इनके और थोड़ा सा गौतम बुद्ध के क्या करेंगे साथ में अपन थोड़ा सा क्या है तुलनात्मक अध्ययन करेंगे। तो यहाँ आ जाइए, जन्म <coughs> आ जाइए आपको ये लिच्छवी जन्म आपका दोस्तों क्या है ये लिच्छवी गणराज्य में दोस्तों क्या हुआ था, इनका ये जन्म हुआ था। और थोड़ा सा आपको ये बता दें कि ये थोड़ा सा जैसे मान लीजिए इनके जो पिता थे, ये पिता आपका जो पिता का नाम था वो गौतम बुद्ध के <coughs> बचपन का नाम था। दोस्तों इनकी जो पत्नी का नाम था यशोदा था। वहाँ आपको क्या मिलेगा, ये बौद्ध धर्म में इनकी गौतम बुद्ध की पत्नी का नाम क्या मिलेगा, यशोधरा मिलेगा आपको। ये थोड़ा सा क्या है आपको ये करना है। तो इनका जो जन्म है ये आपका सॉरी यहाँ लग गए, ये 540 540 बीसी में क्या करना है दोस्तों, ये अपन क्या करना है, इनका ये जन्म करना है। यहाँ इनका दोस्तों <coughs> आपका ये वंश भी आता है, तो वंश आपका क्या है ये ज्ञातक क्षत्रिय, ज्ञातक क्षत्रिय क्या करना है दोस्तों <coughs> वंश करना है। और आपका ये इक्ष्वाकु कुल, इक्ष्वाकु कुल क्षत्रिय भी आपका क्या है परीक्षा में आता है। ये भी थोड़ा सा क्या कर लीजिए, हल्का सा ये देख लीजिए। <coughs> ये जो आपके जो इनका जन्म स्थान है दोस्तों, जन्म स्थान आपका क्या है ये क्या कहें लिच्छवी, वैशाली, वैशाली। इनकी जो माता का नाम था, माता का नाम था दोस्तों इनकी त्रिशला। और ये आपको बता दें जो <coughs> वैशाली के राजा थे आप जो लिच्छवी थे, लिच्छवी जो थे आपके चेटक, चेटक की दोस्तों क्या है बहन थी आपकी, कौन है ये त्रिशला, ये चेटक की बहन थी त्रिशला। इनके दोस्तों जो पिताजी थे, पिता का नाम सिद्धार्थ था। आता है परीक्षा में आपका ये, पिता का नाम क्या था आपका ये सिद्धार्थ क्या है आपका इनके पिता का नाम था। यहाँ दोस्तों आपको बता दें ये जो इनका <coughs> जन्म माना जाता है आपका ये बैसाख की सॉरी चैत्र की शुक्ल पक्ष की त्रयोदशी को माना जाता है। चैत्र शुक्ल पक्ष की त्रयोदशी को आपका क्या है इनका ये जन्म आपका क्या है ये माना जाता है। चलिए इनके बचपन का नाम क्या है दोस्तों, ये वर्धमान था, वर्धमान था। आता है आपका बचपन का नाम <coughs> वर्धमान था। इनकी जो बड़े भाई थे दोस्तों, ये बड़े भाई आपके क्या है, नंदीवर्धन थे, नंदीवर्धन थे। यह दोस्तों आपका परीक्षा में आता है कि बड़े भाई की आज्ञा से ही, उनसे ही आज्ञा लेकर के इन्होंने क्या किया था, गृह त्याग किया था। जो बड़ी बहन थी उनका नाम था सुदर्शना। बड़ी बहन परीक्षा में कमाता है, बड़े भाई आपके क्या है जरूर आता है। पत्नी का नाम दोस्तों <coughs> यशोदा था, गौतम बुद्ध की पत्नी का नाम यशोधरा था। इनकी जो पुत्री थी वो थी अरोजा प्रियदर्शना। अरोजा प्रियदर्शना दोस्तों इनकी क्या है, पुत्री का नाम है। और <coughs> अरोजा प्रियदर्शना का जो विवाह हुआ था ये सुदर्शना के पुत्र से हुआ था, मतलब बड़ी बहन के पुत्र से हुआ था। तो इनके जो दामाद थे वो थे जामली, जामली था। दोस्तों आपको बता दें सबसे पहले संघ भेद भी क्या किया था जामली ने, क्या है आपका ये किया था <coughs> इनके समय में, महावीर स्वामी के समय। इनका अगर गोत्र आ जाए तो गोत्र भी आप दोस्तों क्या है कर सकते हैं। गोत्र चलिए ठीक है, गोत्र वगैरह नहीं है, लेकिन फिर भी कश्यप गोत्र कर सकते हो आप, गोत्र कश्यप कर सकते हो। लेकिन इक्ष्वाकु कुल आपका क्या है आया है, ज्ञातक क्षत्रिय भी आपका क्या है ये <coughs> आया हुआ है। चलिए ये तो आपका इनका परिवार का आपका ये बायोडाटा हो गया। अब यहाँ ज्ञान प्राप्ति गृह त्याग किया दोस्तों। गृह त्याग आपको बता दें इनने तीस वर्ष की उम्र में क्या किया था, गृह त्याग किया था। और यहाँ आपको गौतम बुद्ध ने उनतीस वर्ष की अवस्था में क्या किया था, गृह त्याग किया था। और ये गृह त्याग की जो अनुमति है, अनुमति आपके बड़े भाई से क्या है ली थी। और दोस्तों बड़े भाई जो है आपके ये यहाँ है आपके ये नंदीवर्धन क्या है इनके बड़े भाई है। दोस्तों जब इन्हें <coughs> ज्ञान प्राप्त हुआ तो आपको बता दें ज्ञान ज्ञान प्राप्ति को कहते हैं केवल। क्या कहते हैं, केवल आप क्या है ये ज्ञान प्राप्ति कहते हैं। यहाँ थोड़ा सा आपको बता दें, ये जैन परंपरा में ऐसा <coughs> कहा जाता है कि जब इनका जन्म हुआ तो सॉरी ये आपका एक ब्राह्मण है ऋषभदत्त, ऋषभदत्त की पत्नी देवनंदा के गर्भ में क्या है पे आ गए थे। कैसे, यहाँ थोड़ा सा कर लेते हैं। एक देवनंदा, समझ जाइएगा, ऐसे दोनों नाम लिखते थे हम, जैन परंपरा में ऐसा कहा जाता है कि जानते हो आप लोग कि जितने तीर्थंकर हैं, चौबीस तीर्थंकर हैं, चौबीस तीर्थंकर में सभी के कि छत्ती हैं। तो ऐसा जैन परंपरा में ऐसा मिलता है, आपको किंवदंती मिलती है कि पहले ये ऋषभदत्त नामक ब्राह्मण की पत्नी देवनंदा के क्या गर्भ में आ गए थे। फिर चूँकि सभी आपके उसके पहले तेईस छत्ती के छत्ती थे, इस कारण से क्या है, फिर इंद्र ने इन्हें क्या किया था, आपका देवनंदा के गर्भ में क्या है आपका से निकाल करके आपके जो आपकी माँ त्रिशला है, त्रिशला के <coughs> गर्भ में क्या किया था दोस्तों, ये स्थापित किया था किनको, स्वामी जी को। ऐसा आपका ये जैन परंपरा में आपका उल्लेख मिलता है आपका। और चूँकि देवनंदा ऐसा कथनकार में आपका क्या है, आपको ये फंसता है। चलिए यहाँ <coughs> थोड़ा सा आपको बताना है, ये जो ज्ञान प्राप्त की जो अवस्था कहलाती है, दशा कहलाती है, ये दोस्तों क्या है, केवल कहते हैं। और वहाँ जब अपन लोग बौद्ध धर्म में पढ़ेंगे, गौतम बुद्ध पढ़ेंगे दोस्तों, तो वहाँ ज्ञान प्राप्त की जो अवस्था होती है वो दोस्तों कहलाती है <coughs> निर्माण क्या है आपका ये कहलाती है। चलिए इसके बाद आपको क्या है, यहाँ उम्र करना है कि कितने वर्ष की उम्र में ज्ञान प्राप्त हुआ, तो आपको बता दें ये बयालीस वर्ष की, सॉरी बयालीस वर्ष की उम्र में ज्ञान प्राप्त हुआ। और ये बारह वर्ष बाद क्या हुआ था आपका, ये घर से निकले बारह वर्ष बाद ज्ञान प्राप्त हुआ। जो स्थान था दोस्तों, ये स्थान आपका ये राजगृह था। जो ज्ञान प्राप्त हुआ था वो दोस्तों क्या है आपका ये <coughs> राजगृह था। राजगृह में जम्बी के ग्राम था, जम्बी ग्राम था दोस्तों। और एक नदी थी ऋजुपालिका, ऋजुपालिका दोस्तों नदी थी। ये जो वृक्ष है वो दोस्तों क्या है आपका ये साल वृक्ष, साल वृक्ष के नीचे क्या है ज्ञान प्राप्त हुआ था। यहाँ कभी कभी दोस्तों आपको बताना ये वृक्ष में कंफ्यूज हो जाते हैं गौतम बुद्ध और आपके क्या है महावीर स्वामी के किस वृक्ष के नीचे। तो <coughs> जो गौतम बुद्ध को जो ज्ञान प्राप्त हुआ था वो पीपल के नीचे आपका हुआ था, लेकिन यहाँ पे क्या करना पड़ेगा, ये साल वृक्ष के नीचे क्या है आपका ये करना पड़ेगा। यहाँ दोस्तों इनका जो तिथि थी वैशाख मास की, वैशाख मास की त्रयोदशी थी। चलिए तो यहाँ आता है आपका ज्ञान प्राप्त कहाँ हुआ था, तो सबसे पहले करना है राजगृह में, राजगृह में हुआ था, ठीक है ना। जम्बीय ग्राम, ऋजुपाल का नदी किनारे, साल वृक्ष के नीचे, और तिथि भी दोस्तों क्या है याद कर लीजिए आप, ये वैशाख मास की त्रयोदशी। वैसे ये राजगृह क्या है आपका ये ज़्यादा आता है, ज्ञान प्राप्त की अवस्था ज़्यादा आती है कि क्या कहलाती है, ये केवल आपके क्या है कहलाती है। यहाँ दोस्तों आपको बताना ये ज्ञान प्राप्ति के <coughs> बाद कहलाए, ज्ञान प्राप्ति की बात क्या कहलाए, ये जिन कहलाए। जिनका दोस्तों अर्थ होता है विजेता।
विजेता। जानते हो आप लोग अनेक नामों में जितेंद्रिय भी बोलते हैं, जितेंद्रिय, जितेंद्रिय का मतलब इंद्रियों के आपके ये जीतने वाले। महावीर, महावीर का अर्थ होता है आपका ये पराक्रम <coughs> दिखाने वाले। ये अरहत भिक्षु भी इनको कहा गया, कहा गया दोस्तों, देव, देवताओं ने इन्हें नाम दिया अरहत भिक्षु। यहाँ आपको बता दें इनका जो वो है आपका क्या कहें जो प्रतीक चिन्ह है वो दोस्तों सिंह है। कल देखा था आप लोगों ने सिंह, क्या है इनका ये, ये प्रतीक चिन्ह है। कल चूँकि किया था आप लोगों ने तो ज़्यादा नहीं कर रहे हैं। ये इनका जो प्रतीक चिन्ह था वो क्या कौन था आपका, ये सिंह था। थोड़ा सा ध्यान करिए। यहाँ आपको थोड़ा सा लगेगा ये फैक्ट ज़्यादा है याद करने के लिए, लेकिन करिए, ये आपके क्या है परीक्षा में दोस्तों आते हैं, कुछ ना कुछ आपका आता ही रहता है। तो पूरा बायोडाटा कर लीजिए और कोशिश करना है कि गौतम बुद्ध और <coughs> महावीर स्वामी का तुलनात्मक अध्ययन थोड़ा सा करेंगे तो और आपको क्या है अच्छे से क्या है बेहतर तरीके से समझ में आएगा, कन्फ्यूज नहीं हो गए आप। यहाँ आपको बता दें ये आता है कि ये इनको <coughs> ज्ञान प्राप्त हुआ और सब जानते हो आप लोग, जो ज्ञान प्राप्त हुआ तो ज्ञान प्राप्त होने के बाद इन्होंने पहला उपदेश भी आपको क्या है दिया होगा। तो जो प्रथम, प्रथम उपदेश दिया दोस्तों राजगृह में दिया था और राजगृह में एक पहाड़ी है विपुलाचल पहाड़ी, विपुलाचल पहाड़ी, ये दोस्तों राजगृह में है। यहाँ इन्होंने क्या किया था, ये प्रथम उपदेश क्या है दोस्तों ये <coughs> दिया था। यहाँ आपको थोड़ा सा बता दें, ये राजगृह जानते हो आप लोग, ये बिंबिसार ने क्या किया था, इस राजगृह की क्या है आपका ये स्थापना की थी। जानते हो आप लोग, राज राजधानी बनाया था और सब जानते हो राजगृह पांच पहाड़ियों की का नगर कहा जाता, पांच पहाड़ियों से घिरा था। तो उसमें एक विपुलाचल पहाड़ी है। ये पहला उपदेश क्या है दोस्तों इन्होंने विपुलाचल पहाड़ी पर दिया था। और जो <coughs> अंतिम उपदेश है, अंतिम उपदेश आपको बता दें इन्होंने ये पावापुरी में दिया था। अंतिम उपदेश कहाँ दिया दोस्तों, ये पावापुरी में क्या है आपका ये दिया था। यहाँ ये पावापुरी ये मिलेगा आपको, पावापुरी यूपी में है आपकी ये। यहाँ ये वैशाली है, इनका जन्म स्थान है ये। यहाँ दोस्तों राजगृह है जहाँ इन्हें <coughs> क्या हुआ था, आपका ज्ञान प्राप्त हुआ था। तो ये जन्मस्थान की नगरी, ये दोस्तों जहाँ इनको क्या हुआ था आपका ये मृत्यु हुई थी और जहाँ इन्हें ज्ञान प्राप्त हुआ था। चलिए अब यहाँ स्वाभाविक है <coughs> ये भी परीक्षा में खूब आता है कि जो प्रथम शिष्य कौन थे आपके, तो आपको बता दें इनके जो प्रथम शिष्य थे दोस्तों ये इनके दामाद थे आपके, दामाद और क्या कहें भांजे थे। तो प्रथम शिष्य थे आपके इनके जामली।
जामली मतलब इनके क्या थे आपके दामान थे। यहाँ पर उन्होंने <coughs> देखा है ये अनुजा प्रियदर्शना इनकी क्या है आपकी ये पुत्री हैं, उनके क्या थे दोस्तों ये पति थे आपके क्या है प्रथम शिष्य। अब इसके बाद फिर क्या है इनकी जो आ, क्या कहें प्रथम शिष्या थी वो दोस्तों शिष्या थी इनकी आ, क्या कहें ये चंचा चंपा नरेश दधिवाहन की पुत्री, चंपा नरेश, आप नाम लिख लीजिए सीधा, चंदना, चंदना ये चंपा की थी। चंपा के राजा दो दधिवाहन थे ना, उनकी क्या थी दोस्तों ये पुत्री थी आपकी, ये दधिवाहन की पुत्री थी ये इनकी क्या है। ये जो प्रथम विभेद मतलब संघ में विभेद, यहाँ थोड़ा सा आपको बता दें, इन्होंने जो संघ की स्थापना की थी, अपने एक <coughs> धर्म के संघ की स्थापना की थी, ये आपको बता दें ये पावापुरी में की थी। कहाँ की थी ये? पावापुरी। और इन्होंने जो प्रमुख व्यक्ति थे आपके ये ब्राह्मण होते थे, ये ग्यारह थे, तो इनको ग्यारह को प्रमुख व्यक्तियों को बोलते, बोलते थे दोस्तों ग्यारह गणधर। ध्यान सुनिएगा, इनको क्या बोलते थे? ग्यारह गणधर बोलते थे, प्रमुख व्यक्ति बोलते थे। और इस संघ के जो दोस्तों जो अध्यक्ष थे, अध्यक्ष क्या थे ये ये स्वयं थे। अध्यक्ष क्या थे दोस्तों? स्वयं महावीर स्वामी ही क्या है आपका इसके अध्यक्ष थे आपके। यहाँ जब दोस्तों क्वेश्चन आता है कि जब ये महावीर स्वामी की मृत्यु हुई थी तो इस संघ के जो पहले अध्यक्ष इनकी मृत्यु के बाद जो <coughs> हुए थे कौन थे? सुधर्मन थे आपके, वो आप थोड़ी देर थोड़ी देर से क्या है चर्चा करेंगे। तो ये यहाँ एक क्वेश्चन है कि संघ में जो विभेद उत्पन्न किया था इन्होंने, पहला विभेद मतलब सबसे पहले जो विद्रोही जो कहलाते हैं वो आपके कौन थे? ये आपके जामली थे। जामली महावीर स्वामी के समय ही दोस्तों इन्होंने क्या किया था, जामली ने आपका क्या है ये <coughs> विभेद उत्पन्न किया था, विद्रोह उत्पन्न किया था। ये एक शब्द आता है क्रियामितमार, ये शब्द आता है क्रियामितमार शब्द के कारण क्या हुआ था दोस्तों, इन दोनों लोगों में क्या विभेद हुए थे। स्वामी जी का कहना था कि कार्य प्रारंभ होते ही समाप्त हो जाता है। ध्यान सुनिएगा, स्वामी जी का क्रियामात जो आपका है उसके कारण हुआ था। स्वामी जी का कथन था कि कार्य प्रारंभ होते ही समाप्त हो जाता है, मतलब कार्य आपने शुरू कर दिया, समझ लीजिए समाप्त हो गया। लेकिन जामली क्या कहते थे कि बोले कार्य समाप्त होने पर ही समाप्त होता है। इस प्रकार से क्या थे दोनों इन लोगों में क्या थे मतभेद उत्पन्न हो गए थे। तो मतभेद होते होते मनभेद हो गया, उसके बाद फिर क्या हो गए थे दोस्तों ये अलग हो गए थे। और यहाँ आता है आपका कि इनकी जो <coughs> पत्नी थी यानी कि महावीर स्वामी की पुत्री थी, वो भी दोस्तों क्या है दस हज़ार भिक्षुणियों सहित, ये भी दोस्तों क्या हो गई थी, अलग हो गई थी। इनकी पुत्री भी क्या हो गई थी दोस्तों, ये अलग हो गई थी। ये दूसरा विभेद जामली के विद्रोह के बाद दो, दो वर्ष बाद हुआ था और दोस्तों चौदह वर्ष में हुआ था। ये तीस गुप्त हैं, इन्होंने दोस्तों क्या किया था, संघ में दूसरा क्या है आपका विद्रोह किया था। अब है <coughs> सर्वाधिक प्रभाव। सर्वाधिक प्रभाव कहाँ हुआ? जिस प्रकार से आप देखते हो गौतम बुद्ध में दोस्तों कि ये सबसे अधिक क्या कहे उन्होंने वर्षावास कहाँ व्यतीत किए, तो वहाँ श्रावस्ती आता है, कौशल में किए थे आपका 21 वर्षावास। उसी प्रकार से यहाँ करना है अपन को कि सर्वाधिक जो प्रभाव हुआ इनका वैशाली पर हुआ। और वैशाली में दोस्तों आपको क्या किया था, ये बारह वर्षावास व्यतीत किए थे इन्होंने, वर्षावास ये कहाँ, वैशाली में। तो सबसे ज़्यादा प्रभाव उनका कहाँ कहाँ हुआ, <coughs> लिच्छवियों का पर क्या है दोस्तों आपका ये हुआ था। ये आपका जो चतुर्मास होता है, जो बरसात के बारिश के महीने के जो चार महीने होते हो दोस्तों, तो ये संत क्या है आठ महीने घूमते थे, चार महीने एक ही स्थान पर क्या है रहते थे, वहीं प्रवचन वगैरह देते थे आपके। तो सर्वाधिक प्रभाव कहाँ, बारह <coughs> बारह वर्षा मास इन्होंने व्यतीत किया कहाँ, वैशाली में आपका सर्वाधिक वर्षावास क्या कहलाएगा, वैशाली कहलाएगा। और सबसे ज़्यादा प्रभाव कहाँ हुआ, तो ये भी दोस्तों क्या है आपका ये वैशाली कीजिएगा। चलिए इसके बाद फिर <coughs> संघ की स्थापना हो गई। और दोस्तों जब संघ की स्थापना हो गई, संघ की स्थापना इन्होंने पावापुरी में की थी, थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा। और ग्यारह प्रमुख ब्राह्मण थे आपके, उन उनमें आपके आपको बता दें दस महावीर स्वामी के समय ही क्या हो गई थी, उनकी मृत्यु हो गई थी। और स्वामी जी के जाने के बाद जो बने थे वो आपके क्या है सुधर्मन अध्यक्ष बने थे, उनकी चर्चा थोड़ा सा करते हैं, चलिए अभी कर लेते हैं। ये यहाँ मृत्यु के बाद, स्वामी जी के मृत्यु के बाद गणधर कौन बने थे, अध्यक्ष कौन बने थे, तो ये दोस्तों आता है आपका, ये थे आपके कौन, सुधर्मन। ये थोड़ा सा क्या है हल्का सही ध्यान दीजिए, परीक्षा में आपका क्या है ये भी आपका क्या है ये आया हुआ है। यहाँ <coughs> स्वामी जी बीमार पड़े, यहाँ थोड़ा सा आपको बता दें, महात्मा बुद्ध गौतम बुद्ध जो बीमार पड़े थे वो पड़े थे दोस्तों पावापुरी में, और उनकी मृत्यु हुई थी कुशीनगर में। और उल्टा हुआ, महावीर स्वामी जो दोस्तों बीमार पड़े थे ये पड़े थे आपको कुशीनगर में, कुशीनगर ये ये भी आपका क्या है यूपी में है बेटा ए, दोस्तों, ये कुशीनगर यहाँ। और मृत्यु हुई थी इनकी ये पावापुरी में, पावापुरी में। ये आपको बता दें ये कि मल्ल राजा थे, मल्ल राजा थे हस्तिपाल, उनके महल में इनकी मृत्यु हुई थी। मल्ल राजा, उनका नाम था हस्तिपाल, हस्तिपाल के महल में दोस्तों क्या हुई थी, इनकी आपकी क्या है ये मृत्यु हुई थी, इनकी स्वामी जी की। तो ये देखिएगा आपका आता है। और मृत्यु की जो डेट है ये यही है आपका कौन सी, चार सौ तिरासी बीसी क्या है दोस्तों ये <coughs> इनकी मृत्यु क्या है डेट है। यहाँ थोड़ा सा आपको बता दें, इनकी जो मृत्यु हुई थी ये क्या कार्तिक मास की अमावस्या को हुई थी। जो तिथि है कार्तिक मास की अमावस्या, ध्यान से देखिएगा, कार्तिक मास अमावस्या। और इसी को दोस्तों प्रकाश पर्व भी क्या है ये मनाते हैं, प्रकाश पर्व मनाते हैं। और जब इनकी मृत्यु हुई थी तो <coughs> वहाँ आपको बता दें अठारह कौशल के गणराज्य थे, नौ आपके क्या है आपको बता दें ये मल्ल गणराज्य थे। मतलब ये कौशल राज्य था आपके जिसकी राजधानी श्रावस्ती थी, तो ये अठारह कौशल गणराज्य थे, नौ मल्ल गणराज्य थे और नौ आपको बता दें ये लिच्छवी गणराज्य थे, लिच्छवी के नौ गणराज्य थे। तो अठारह और नौ मतलब छत्तीस गणराज्यों ने मिलाकर के दोस्तों इनकी मृत्यु के अवसर पर क्या मनाया था, ये प्रकाश पर्व क्या है दोस्तों उस समय आपका क्या है ये मनाया था। तो ध्यान कर लेना, प्रकाश <coughs> पर्व कब मनाया था, कार्तिक मास की अमावस्या को क्या है आपका ये प्रकाश सबसे पहले क्या है आपका ये मनाया गया था। चलिए तो ये दोस्तों आप लोगों ने क्या है ये नॉर्मली आपका थोड़ा सा क्या कर लीजिए, हल्का सा ये देख लीजिए। यहाँ <coughs> आपको बता दें ये क्वेश्चन ये भी रहता है कि ये जो वैशाली के राजा चेटक, अच्छा इनके जो पिता सिद्धार्थ थे ना, ये लिच्छवी गणराज्य क्या थे, प्रमुख थे आपके। ध्यान सुनिएगा, लिच्छवी क्या थे आपके ये <coughs> प्रमुख थे उस समय। और लिच्छवी जो राजा थे, जो चेटक थे दोस्तों, वो उनको उनके क्या है परिवार की जो राजकुमारियाँ थी दूसरी जगह विवाह संबंध के लिए क्या थी दोस्तों ये फेमस थी। जैसे कि दोस्तों उनकी आपकी पुत्री थी चेलना, चेलना का विवाह है आपको बता दें ये बिंबिसार से हुआ था, बिंबिसार, ध्यान सुनिएगा, पिछली बार बता चुके हैं आपको। फिर जो त्रिशला थी इनकी बहन थी, ये बहन थी। त्रिशला का विवाह दोस्तों हुआ था आपका महावीर स्वामी के पिता यानी कि सिद्धार्थ से। सिद्धार्थ से क्या है पर त्रिशला का विवाह हुआ था। यहाँ थोड़ा सा आपको बता दें ये जो एक और थी आपकी शिवा, इनकी पुत्री थी। शिवा का विवाह हुआ था दोस्तों चंद्रप्रद्योत से, चंद्रप्रद्योत से। इसके अलावा आपका ये पद्मावती, जो पद्मावती दोस्तों, पद्मावती का विवाह हुआ था चंपा नरेश दधिवाहन से। दधिवाहन से दोस्तों क्या है, पद्मा का विवाह हुआ था। फिर इसके बाद <coughs> आपका एक आता है प्रभावती, प्रभावती, प्रभावती का विवाह हुआ था आपको बता दें सिंधु सौ सौवीर के राजा से, सिंधु सौवीर के राजा से हुआ था। कहने का मतलब ये है कि जो वैशाली की जो ये हमने आपको बताया है, वैशाली के चेटक के बारे में क्या है दोस्तों, ये बताया है कि चेटक की जो बहन का जो बहन थी वो महावीर स्वामी की माता थी। चेटक की पुत्री थी दोस्तों चेलना, ये बिंबिसार की पत्नी थी। चेटक की एक पुत्री शिवा थी जिनका विवाह अवंती के राजा चंद्रप्रद्योत से हुआ था, जानते हो आप लोग, अवंती नरेश चंद्रप्रद्योत। एक पुत्री दोस्तों पद्मावती थी, इनका चंपा <coughs> नरेश दधिवाहन से हुआ था। एक पुत्री दोस्तों प्रभावती थी, सिंधु सौवीर के राजा से क्या है इनका विवाह हुआ था। तो यहाँ एक क्वेश्चन है आपका कि महावीर स्वामी और जो बिंबिसार हैं, बिंबिसार का क्या संबंध है रिश्ते में, क्या दोस्तों कौन सा रिश्ता इनका लगता था। तो यहाँ आपको बता देना ये <coughs> महावीर स्वामी, महावीर स्वामी जी क्या थे दोस्तों, ये बिंबिसार के रिश्ते में साले लगते थे। ये थोड़ा सा क्या है हल्का सा ये देखिएगा, ये कभी-कभी आपका आता है इंटरव्यू वगैरह क्वेश्चन पूछा गया है कि कौन है, तो स्वाभाविक है आपका, आपका जो चेटक की जो बहन है, चेटक की जो बहन थी वो महावीर स्वामी की माता थी और चेटक की पुत्री थी वो बिंबिसार की पत्नी थी। तो दोस्तों इस रिश्ते से क्या है आपका बिंबिसार आपके और महावीर स्वामी जो संबंध है ये साले बहनोई का दोस्तों क्या था आपका ये संबंध था। तो ये देखिए आप, ये महावीर स्वामी के <coughs> बारे में जो बायोडाटा है उनके बारे में दोस्तों क्या है आप लोगों ने पूरा देखने की की है कोशिश की है कि अब लगभग क्या हो जाए, ये पूरा हो जाए और हमारे ख्याल से ये हो गया है। चलिए दोस्तों पाँच मिनट में <coughs> जल्दी से क्या कर लीजिए, इसको फिर से रिवीजन कर लीजिए, आज तो आपको क्या है बेहतर तरीके से क्या है समझ में आ जाए। सबसे पहले जैन धर्म है, जानते हो संस्कृत जिनसे बना है जिसका अर्थ होता है विजेता। महावीर स्वामी को दोस्तों पढ़ रहे हैं, ये वास्तविक संस्थापक जैन धर्म को व्यवस्थित रूप देने वाले महावीर स्वामी थे, ठीक है ना। ये संस्थापक जानते हो आप आदिनाथ ऋषभदेव थे। दोस्तों महावीर स्वामी का जो प्रतीक चिन्ह है वो दोस्तों सिंह है, ठीक है ना। ये भी आपका आता है, कल अपन ने हमने प्रतीक चिन्ह वगैरह आपको बताए थे। ये इनका बायोडाटा है, 540 से चार सौ तिरासी बीसी है। हालांकि अन्य पाँच सौ निन्यानवे पाँच सौ सत्ताईस बताते, लेकिन ये आपका क्या है एन सी ई आर टी के अनुसार है, अधिक आपका क्या है आता है। इनका दोस्तों जो आपका जन्म है ये पाँच सौ चालीस बीसी में हुआ था, चैत्र मास की शुक्ल पक्ष की पक्ष की त्रयोदशी को दोस्तों क्या है हुआ था। और जब इनका वैशाली में जन्म होना था तो इसके पहले बता बता बताते हैं कि आपका ये पहले एक ब्राह्मणी देवनंदा के गर्भ में आए थे, लेकिन चूँकि सभी तेईस तीर्थंकर उसके पहले क्या हुए थे, आपके छत्ती थे, तो बाद में इंद्र ने देवनंदा के गर्भ से निकाल कर क्या है आपका ये त्रिशला के गर्भ में क्या है आपका स्थापित किया था। तो माता का नाम दोस्तों क्या है, त्रिशला था। वैशाली के राजा चेटक की त्रिशला क्या थी दोस्तों, बहन थी। पिता आपके क्या है सिद्धार्थ थे। ये वज्जी संघ के क्या थे आपके प्रमुख थे दोस्तों। ये वंश इनका ज्ञात ज्ञातक छत्ती थे, गोत्र इनका कश्यप था, इक्ष्वाकु कुल के छत्ती भी कहा जाता है। ये क्वेश्चन आया है, ध्यान करिएगा, ठीक है ना। इनके बचपन का नाम दोस्तों वर्धमान था। इनके बचपन का नाम क्या था आपका, ये वर्धमान था। इनके पिता ने नाम दिया था। ये बड़े भाई इनके दोस्तों क्या है नंदीवर्धन नाम था। इन्हीं की आज्ञा से क्या हो गए थे ये, इन्हीं के इन्हीं से आज्ञा लेकर के इन्होंने क्या किया, तीस वर्ष की उम्र में घर छोड़ा था। इनकी बड़ी बहन सुदर्शना थी और बड़ी बहन के जो <coughs> पुत्र थे जामली, जामली से इनने अपनी पुत्री अरुजा प्रियदर्शना का कह के दोस्तों विवाह किया था। इनकी पत्नी यशोदा थी, इनकी पुत्री अरुजा प्रियदर्शना थी। गौतम बुद्ध के पुत्र का नाम दोस्तों वहाँ राहुल था। दामान थे दोस्तों इनके जामली थे, जो कि क्या है आपका इनके सुदर्शना के क्या थे पुत्र थे। मतलब ये जामली महावीर स्वामी के भांजे और बाद में दामाद हुए आपके, ठीक है ना। तो ये भी थोड़ा सा क्या है हल्का सा ध्यान कीजिएगा। इसके बाद गृह त्याग किया इन्होंने, तीस वर्ष की उम्र में गृह त्याग किया। किसी अनुमति से किया, ये बड़े भाई की अनुमति से किया। दोस्तों गृह त्याग की इनकी दशा कहलाती है, वो कहलाती है केवल कहलाती है। कितने वर्ष की उम्र में इन्हें केवल मिला, ज्ञान प्राप्त हुआ, ये बयालीस वर्ष की उम्र में घर छोड़ा, उसके बारह वर्ष बाद क्या है घूमने के बाद इन्हें ज्ञान प्राप्त हुआ था। स्थान कहाँ, राजगृह में इन्हें ज्ञान प्राप्त हुआ था, जम्बी के ग्राम में हुआ था, ऋजुपाल नदी किनारे। वृक्ष याद कीजिएगा दोस्तों, साल वृक्ष के नीचे, तिथि वैशाख मास की त्रयोदशी को क्या है दोस्तों इन्हें केवल या ज्ञान प्राप्त हुआ था। ज्ञान प्राप्त के बाद स्वामी जी क्या कहलाए, फिर आपके क्या हो गए दोस्तों, ये आपके वर्धमान से क्या हो गए, जिन हो गए, विजेता हो गए। फिर जितेंद्र भी कहा जाता है, महावीर भी कहा जाता है, अरहंत भिक्षु भी कहा जाता है, बहुत सारे फिर क्या उनके दोस्तों नाम है। प्रथम उपदेश जो दोस्तों दिया था वो था आपका विपुलाचल पहाड़ी है, राजगृह है कि पांच पहाड़ियों में एक पहाड़ी है, विपुलाचल पहाड़ी में पहला उपदेश दिया था। ये दोस्तों इनके अंतिम उपदेश था ये पावापुरी में, जहाँ इनकी क्या हुई थी, मृत्यु हुई थी, ठीक है ना, मल्लों के यहाँ। ये मल्लगढ़ राज्य था दोस्तों, पावापुरी कैसा था, मल्लगढ़ राज्य था। चलिए, ये जो प्रथम शिष्य हैं इनके जामली, इनके दामादी थे, और प्रथम शिष्य चंदना या छंदना मानी जाती हैं दोस्तों। ये चंपा नरेश दतिवाहन की क्या थी, ये पुत्री थी, कौन, छंदना। प्रथम विभेद मतलब सबसे पहले संघ में फूट पड़ी थी, ये जामली ने क्या है आपका फूट डाली थी। और क्रिया मित मार जो आपका एक शब्द है उसके कारण हुई थी कि कार्य आरंभ होने के पहले ही समाप्त हो जाता है, आरंभ होते ही समाप्त हो जाता है, स्वामी जी बोलते थे। और जामली कहते थे कि कार्य समाप्त होने पर ही समाप्त होता है। कुल मिला के क्या है, ये पहले विद्रोही थे। और इनकी जो पुत्री थी अलोजा प्रियदर्शना यानी कि जामली की पत्नी, ये भी दोस्तों एक हज़ार भिक्षुणियों सहित क्या हो गई थी, ये अलग हो गई थी आपकी क्या है इस संघ से। चलिए, द्वितीय विभेद उत्पन्न किया था तीस गुप्त ने, चौदहवें वर्ष में क्या है द्वितीय विद्रोह आपका क्या है हुआ था। सर्वाधिक प्रभाव किस पर हुआ, लिच्छवियों के ऊपर दोस्तों क्या है आपका ये हुआ था। प्रभाव में क्या करें दोस्तों, ये लिच्छवी जाति है, वैशाली की जाति जानते हो आप लोग। सर्वाधिक प्रभाव लिच्छवियों के ऊपर हुआ था और सबसे अधिक वर्षावास भी बारह वर्षावास इन्होंने वैशाली में बिताए दोस्तों, लिच्छवियों के यहाँ बिताए थे। ये संघ की स्थापना उन्होंने पावापुरी में की थी। ग्यारह ब्राह्मण होते थे, उनको ग्यारह गणधर बोलते थे, अध्यक्ष स्वयं थे। और जब इनकी दोस्तों ये मृत्यु हो गई थी तो उसके बाद जो अध्यक्ष बने थे वो सुधर्मन बने थे। ऐसा भी क्वेश्चन आपका आ चुका है दोस्तों। ये स्वामी जी बीमार पड़े थे कहाँ, कुशीनगर में क्या है आपका ये बीमार पड़े थे। इनकी जो मृत्यु हुई थी ये पावापुरी में हुई थी। मल्लों ने इनका अंतिम संस्कार किया था और मल्ल राजा हस्तिपाल के महल में क्या हुई थी दोस्तों, इनकी क्या है आपका मृत्यु हुई थी आपकी। ये हमने स्थान बना बताने की कोशिश की है कि ये क्या थी आप कुछ स्थान थे। यहाँ वत्स है, ये आपका क्या है दोस्तों सिंधु सौवीर है। चलिए, मृत्यु उनकी क्या है चार सौ तिरासी <coughs> बीसी में क्या है कहा जाता है दोस्तों। इनकी जो मृत्यु की अवस्था है उसको निर्माण भी कहते हैं, निर्माण भी कहते हैं। यहाँ ध्यान रहे, बौद्ध धर्म में ज्ञान प्राप्त को निर्माण कहते हैं और यहाँ आपका क्या है जैन धर्म में मृत्यु क्या है दोस्तों निर्माण कहा जाता है आपका ये। चलिए, तो ये आपका मृत्यु पावापुरी में हो गई। फिर दोस्तों जो मृत्यु हुई थी कार्तिक मास की अमावस्या को हुई थी, तो प्रकाश वर्ष के रूप में मनाया और अठारह कौशल के गणराज्य, नौ मल्ल गणराज्य और नौ लिच्छवी गणराज्यों ने क्या किया था दोस्तों, इस प्रकाश वर्ष को क्या है आपका ये मनाया था। यहाँ दोस्तों हमने कोशिश की है कि जो आपका ये चेटक थे, चेटक जो वैशाली के राजा थे, लिच्छवी राजा थे, ये चेटक के बारे में बताने की कोशिश की है कि ये चेटक की <coughs> आपकी जो पुत्री थी बिंबिसार से विवाह हुआ था। चेटक की बहन तिसला का विवाह सिद्धार्थ से हुआ था, महावीर स्वामी की माँ थी। चेटक की एक पुत्री शिवा का विवाह चंद्र प्रदोष से हुआ था, अवंती के थे। चेटक की एक पुत्री पद्मवती का विवाह चंपा नरेश दधिवाहन से हुआ था। चेटक की एक पुत्री प्रभावती का विवाह सिंधु सौवीर के राजा से क्या आपका ये हुआ था। और सिंधु सौवीर के राजा का नाम उदयन था, उनका भी उदयन था, हालांकि वत्सराज उदयन भी थे, लेकिन एक सिंधु सौवीर के भी क्या थे आपके उदयन थे। तो इस प्रकार दोस्तों क्या है ये महावीर स्वामी का आज हमने क्या है बायोडाटा किया है। अब इसके बाद फिर क्या है ये आपका अब आएगा आपका जैन धर्म के प्रमुख सिद्धांत या शिक्षाएं। तो दोस्तों अगली क्लास में, नेक्स्ट क्लास में आप लोग क्या करेंगे, जैन धर्म के सिद्धांत और शिक्षाएं क्या है पढ़ेंगे। ये थोड़ा सा दो तीन बार देखिएगा दोस्तों, ये परीक्षा में कहीं ना कहीं क्वेश्चन आपके आए हुए हैं, खूब आए हैं। जामाली का आता है, चंदना का आता है, पावापुरी, विपुलाचल पहाड़ी कम आता है। ये ज्ञान प्राप्ति कहाँ हुआ था ये भी आता है, किसकी अनुमति से गए थे, किस वर्ष की उम्र में गए थे दोस्तों, संघ की स्थापना कहाँ की, कितने गणधर होते थे, गणधर क्या थे, ये भी क्वेश्चन आया है। उनके माता पिता, पत्नी, पुत्र, पुत्री और दामाद, बड़े भाई, ये सब नाम दोस्तों क्या है आपके आते हैं आपके। इस प्रकार से क्या है ये आपका क्या है महावीर स्वामी का जीवन परिचय दोस्तों हो गया है। और ये आपका महावीर स्वामी का जो आरंभिक जीवन है दोस्तों, भगवती सूत्र में बड़े अच्छे से क्या दिया है। तो ये भगवती सूत्र आपका ये दिगंबर जैन संप्रदाय के प्रणेता भद्रबाहु की दोस्तों किताब है और भद्रबाहु ने ही कल्पसूत्र किताब लिखी है, जिसमें 24 तीर्थंकरों का क्या है जीवन परिचय दोस्तों है। तो कल्पसूत्र भगवती सूत्र के अनुसार क्या है महावीर स्वामी का क्या है दोस्तों, ये जीवन परिचय आपका हो गया है। परीक्षा की दृष्टि से बहुत महत्वपूर्ण है, देखिएगा और मन लगा के देखिएगा, थोड़ा सा मन डाल के देखिएगा, आत्मा से इसको पढ़िए, बड़ा मज़ा आएगा, समझ में आएगा। थोड़ा सा क्या है तुलनात्मक रूप से क्या करें इसका अध्ययन करें, आपको बेहतर तरीके से क्या है समझ में आएगा। और पेपर में देखिए जो कि हमने जो बताया है, ये पेपर में भी दोस्तों क्या है क्वेश्चन आते हैं, पेपर में देखिएगा तब आपको मालूम चलेगा कि हाँ Shukla sir ने ये सही बताया था। चलिए दोस्तों, तो नेक्स्ट क्लास में फिर जैन धर्म के सिद्धांत तो मिलेंगे अपन लोग, तब तक के लिए हमें अनुमति दें। नमस्कार, जय हिंद।